हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं vaidik kal की। इसके पहले मैंने आपको सिंधु घाटी सभ्यता को डिटेल में पढ़ा दिया है, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो सारे वीडियोस प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं। BA first semester नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है प्राचीन काल नाम से, उसमें जो है सारे वीडियोस सीक्वेंस से पड़े हैं, तो आप लोग वो सारे वीडियोस देख लीजिए। मैंने शुरू से सारे वीडियोस पढ़ाए हैं। जो भी प्राचीन काल में जितने भी वीडियोस होने चाहिए, जितने टॉपिक हैं आपके, एक एक टॉपिक को अलग अलग वीडियो में बनाया है ताकि आपको देखने में, समझने में और नोट करने में आसानी हो। तो हमारा सिंधु घाटी सभ्यता और उसके पहले हम लोगों ने पाषाण काल और ऐतिहासिक स्रोतों के बारे में, इतिहास जानने के स्रोतों के बारे में, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली हैं। तो शुरुआत कर रहे हैं vaidik kal की, और इसको भी हम लोग कई पार्टों में देखेंगे, छोटे-छोटे पार्टों में, एक एक टॉप टॉपिक एक एक पार्ट में देखने वाले हैं। vaidik kal, अगर vaidik kal की बात करें तो इसका कालखंड आपको याद रखना है 1500 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक जो काल था, इसको हम लोग vaidik kal बोलते हैं। vedic civilization 1500 ईसा पूर्व से इसकी शुरुआत होती है, यानी जब सिंधु घाटी सभ्यता का पतन होता है, मैंने आपको बताया था 1750 के आसपास और कहीं-कहीं पंद्रह सौ, 1500 ईसा पूर्व के आसपास सिंधु घाटी सभ्यता का पतन बताया जाता है। तो लगभग जब सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हुआ तो भारत में एक नई सभ्यता की शुरुआत होती है जिसको वैदिक सभ्यता कहते हैं या vaidik kal कहते हैं। और ये कब तक रहती है? तो लगभग 600 ईसा पूर्व तक रहती है। सिंधु सभ्यता के पश्चात, यानी पश्चात का मतलब बाद, भारत में जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसको वैदिक संस्कृति या आर्य संस्कृति के नाम से जानते हैं। आर्य संस्कृति, वैदिक संस्कृति, आर्य सभ्यता, वैदिक सभ्यता, आप कुछ भी कहिए। आर्यों का प्रारंभिक इतिहास हमें मुख्यतः कहाँ से प्राप्त होता है? वेदों से, जिसमें ऋग्वेद सर्वप्राचीन होने के कारण सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, याद रखिएगा, सर्वप्राचीन है। और vaidik kal के बारे में सबसे पहले जानकारी अगर हमें मिलता है तो ऋग्वेद से ही मिलता है। अच्छा, वेद का अर्थ होता है ज्ञान। यह ज्ञान श्रुत परंपरा अर्थात सुनकर पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होता है। देखिए, वेद कहीं लिखे हुए नहीं पाए गए हैं, बाद में उनका संकलन हुआ और विभिन्न इतिहासकारों विद्वानों ने लिखा, लेकिन अगर रियलिटी देखें तो वेद को किसी ने लिखा नहीं है। वेद का जो ज्ञान है ये सुनकर पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ा है, इसलिए इसको श्रुति भी कहा गया है। वेदों को क्या कहते हैं? श्रुति। वेदों को नित्य भी कहा गया है, अपौरुषेय भी कहा गया है, ये भी याद रखिएगा। नित्य का मतलब क्या होता है? नित्य का मतलब होता है शाश्वत। नित्य का अर्थ है शाश्वत, अर्थात यह सदैव से अस्तित्व में रहा है, यानी वेद हमेशा से अस्तित्व में रहे हैं, नित्य रहे हैं, शाश्वत रहे हैं, इनका आदि और अंत नहीं हुआ है, इसलिए इनको हम लोग कहते हैं शाश्वत नित्य।
अब आप पौरुषेय भी इसको कहते हैं, क्यों कहते हैं? देखिए, अपौरुषेय का मतलब होता है जो मानव के द्वारा नहीं किया गया है, अर्थात ये जो वेद में जो मंत्र हैं इनकी रचना जो की गई है वो किसी मानव द्वारा नहीं की गई है, अर्थात अपौरुषेय हैं, मतलब पुरुष के द्वारा नहीं, ये सब ईश्वरीय हैं। ये चीज़ याद रखिएगा। अपौरुषेय का अर्थ है यह मानवकृत न होकर स्वयं ईश्वर द्वारा मंत्रों का प्रकाश ऋषियों को प्रदान किया गया है। यानी कि जो मंत्र हैं वो सीधे ईश्वर ने ऋषियों को बताया है और ऋषियों ने अपने शिष्यों को बताया, उनके शिष्यों ने उनको अगले शिष्य को बताया, मतलब कहने मतलब सुन सुन करके ये वेद आगे बढ़ा है। इसलिए इसके रचयिता नहीं वरन मंत्र दृष्टा हैं, मंत्र दिखाने वाले, मंत्र बताने वाले। तो वेद के रचयिता नहीं हैं, इसके मंत्र दृष्टा होते हैं, मंत्रों को बताने वाले। वैदिक संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है? श्रेष्ठ, उत्तम, अभिजात, कुलीन या उत्कृष्ट, ये आर्य शब्द का अर्थ है, तो उसको याद रखिएगा। आर्य शब्द का अर्थ है कुलीन, उत्कृष्ट, अभिजात, उत्तम, श्रेष्ठ। सर्वप्रथम मैक्स मूलर ने अठारह सौ तिरपन में आर्य शब्द का प्रयोग एक श्रेष्ठ जाति के आशय से किया था। आर्यों की भाषा कैसी थी? संस्कृत। आर्यों की भाषा कौन सी थी? संस्कृत भाषा थी। आर्यों की लिपि नहीं थी, याद रखिएगा। ये जो वैदिक काल में अगर आप बात करें, लिपि नहीं थी, भाषा थी। लिपि का मतलब होता है कोई अक्षर, जैसे ये ना है, का है, हा है, ये सब क्या है? लिपि। तो भाषा थी, याद रखिएगा, वैदिक काल में भाषा थी, लिपि नहीं थी। तो जब लिपि नहीं रहेगी तो आप सोचिए लिख ही नहीं पाएंगे, इसलिए लिखित साक्ष्य नहीं मिलते हैं। कहा जाता है ये जो वेद लिखे गए ये वास्तव में लिखे नहीं गए, ये सुनकर आगे बढ़े हैं, क्योंकि उस समय लिपि ही नहीं थी तो लिखेंगे कैसे। भाषा थी तो भाषा एक दूसरे से बोल करके ज्ञान को आगे बढ़ा देते थे, तो संस्कृत भाषा थी। अध्ययन की सुविधा से वैदिक संस्कृति को दो भागों में बांटा जा सकता है। यहाँ देखिए संस्कृति लिखा हुआ है तो इसको आप सभ्यता भी बोल सकते हैं, हालांकि इसमें डिफरेंस होता है संस्कृति और सभ्यता में, उसको हम लोग अलग वीडियो में देख लेंगे कभी। फिलहाल आप ये मानिए कि वैदिक संस्कृति ही वैदिक सभ्यता है। तो इसको हम लोग दो भागों में बांट कर पढ़ते हैं, यानी जो पूरा वैदिक काल है इसको दो भागों में बांट लेते हैं। एक ऋग्वैदिक काल जो 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक रहता है, और उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल जो 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक रहता है। ये दोनों याद रखना है। इसका विभाजन लोहे के आधार पर किया गया है। ऋग्वैदिक काल में आर्यों को लोहे का ज्ञान नहीं था। देखिए ये जो ऋग्वैदिक काल है इसमें जो लोग रहते थे उनको लोहे का ज्ञान नहीं था।
इसको पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं, यानी ऋग्वैदिक काल जो है इसको पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं। इस काल के अध्ययन का मुख्य स्रोत ऋग्वेद है। साथ ही कुछ पुरातात्विक सामग्री भी मिलती हैं, जैसे मृदभांड वगैरह मिलते हैं। आर्यों को 1000 ईसा पूर्व के आसपास लोहे का ज्ञान हुआ। लौह प्रयोक्ता वैदिक काल को उत्तर वैदिक काल की संज्ञा दी गई। यानी कि 1000 ईसा पूर्व में जब लोहे का ज्ञान हुआ आर्यों को, तो उस समय से लेकर के 600 ईसा पूर्व तक के काल को वैदिक काल कहा गया, उत्तर वैदिक काल। ये देखिए, उत्तर वैदिक मतलब बाद का काल। देख लीजिए फिर से, 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक ऋग्वैदिक काल था। जब 1000 ईसा पूर्व में लोहे की खोज हुई तो उस टाइम से लेकर 600 ईसा पूर्व तक का जो काल है उसको उत्तर वैदिक काल कहा गया। अब हम लोग बात करते हैं ऋग्वैदिक काल की। भाई दो भागों में बांट दिया, अब एक एक भाग को अलग से डिटेल में पढ़ते हैं। तो इसका कालक्रम या कालखंड क्या था, इसको याद रखना, 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व। इस काल का इतिहास हमें पूर्णतः ऋग्वेद से मिलता है। ऋग्वेद एक संहिता है जिसमें 10 मंडल हैं, 207 प्राचीन माने जाते हैं तथा इसमें 3 पाठ मिलते हैं। तो याद रखिएगा, जो ऋग्वेद है 10 मंडल हैं टोटल। हालांकि इसको मैंने पहले भी आपको पढ़ा दिया स्रोतों, जब मैं आपको स्रोत पढ़ा रहा था तो वहाँ पर ऋग ऋग्वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, इन सब के बारे में पढ़ा दिया है, तो चीज़ आप देख सकते हैं। यहाँ भी मैं थोड़ा सा आपको पढ़ा देता हूँ। ऋग्वेद में 10 मंडल हैं और मंडल 2 से लेकर मंडल 7 तक प्राचीन माने जाते हैं। ऋग्वेद के 3 पाठ माने जाते हैं, 3 भाग माने जाते हैं। पहला है शाकल, इसमें 1017 मंत्र हैं। बालखिल 11 मंत्र हैं। वाष्कल 56 मंत्र हैं। तो का खा गा, शाकल, बालखिल, वाष्कल, ये कई बार पूछा गया है कि ये किससे संबंधित है, तो ये ऋग्वेद से संबंधित है। सिंधु सभ्यता के विपरीत ऋग्वैदिक सभ्यता जो थी, यानी वैदिक सभ्यता, ये मूलतः ग्रामीण थी। जैसे मैंने आपको बताया था सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी, नगरीय थी, तो ये ग्रामीण सभ्यता थी। आर्यों का आरंभिक जीवन पशुचारण था, कृषि उनके लिए गौण कार्य था। यानी जब प्रारंभ में आर्य आए तो उनका प्रारंभिक पेशा था पशुपालन। अगर आप ऋग्वैदिक काल की बात करेंगे तो उनका प्रमुख पेशा था पशुपालन, यानी पशुओं को पालना, और जो कृषि था वो गौण था, यानी द्वितीय था। पहला कौन सा था? पशुपालन। गौण का मतलब दूसरे स्थान पर, यानी सबसे प्रमुख जो था वो कृषि था, और उसके बाद सॉरी सबसे पहले स्थान पर पशुचारण, पशुचारण या पशुपालन था, और उसके बाद कृषि था।
1400 ईसा पूर्व के बोगजकोई अभिलेख यानी एशिया माइनर तुर्की से एक अभिलेख प्राप्त हुआ है, जिसको बोगजकोई अभिलेख कहते हैं। ये 1400 ईसा पूर्व का है और इसमें वैदिक ऋग्वैदिक काल के देवताओं का वर्णन है, जैसे इंद्र का वर्णन है, वरुण का उल्लेख है, मित्र और नासत का उल्लेख मिलता है। इससे अनुमान लगाया जाता है कि वैदिक आर्य ईरान से होकर भारत में आए थे। देखिए ये जो है, ये अभिलेख जो है ये तुर्की से प्राप्त हुआ है। कहीं कहीं ईरान भी लिखा होता है कि ईरान से प्राप्त हुआ है, लेकिन अगर देखा जाए तो तुर्की से प्राप्त हुआ है। लेकिन आप याद रखिएगा ईरान भी अगर आए तो सही होगा। तो ईरान या तुर्की से अभिलेख प्राप्त हुआ है, इसलिए कहा जाता है कि ये जो आर्य हैं ये तुर्की से या ईरान से आए थे। ऋग्वेद की अनेक बातें ईरानी भाषा के प्राचीनतम ग्रंथ जिंद अवेस्ता से मिलती हैं। इसका पूरा नाम है जिंद अवेस्ता। तो उसमें जो है कि ऋग्वेद की अनेक बातें मिलती हैं ईरानी भाषा में, इसलिए भी हम कह सकते हैं ये जो आर्य थे ईरान से आए हैं। अब देखिए आर्यों का मूल निवास स्थान, भाई आर्य थे कहाँ से, इस पर विभिन्न विद्वानों ने अपने विचार व्यक्त किए हैं। आर्यों के मूल निवास के संदर्भ में विभिन्न विद्वानों के विचार अलग-अलग हैं। देखिए इसको समझ लीजिए, एक तरफ विद्वान हैं, दूसरी तरफ आर्यों का मूल निवास स्थान। जैसे प्रोफेसर मैक्स मुलर कहते हैं कि आर्यों का जो मूल निवास स्थान है वो मध्य एशिया है, यानी कि आर्य जो है वो मध्य एशिया से भारत में आए हैं। बाल गंगाधर तिलक कहते हैं आर्यों का निवास स्थान उत्तरी ध्रुव है, यानी ये उत्तरी ध्रुव के रहने वाले थे, ये बाल गंगाधर तिलक ने कहा। अविनाश चंद्र दास कहते हैं सप्त सैंधव प्रदेश, सप्त सैंधव प्रदेश यहाँ आगे आपको बताऊंगा, यानी सात नदियों का एक प्रदेश है, जैसे सिंधु, सतलज, रावी, ब्यास, चिनाब, झेलम और सिंधु, सरस्वती, ये जो सात नदियां हैं इनके आसपास का जो क्षेत्र है इसको सप्त सैंधव प्रदेश कहा गया है। तो डॉक्टर अविनाश चंद्र दास कहते हैं ये सप्त सैंधव प्रदेश के ही निवासी थे। दयानंद सरस्वती कहते हैं ये लोग तिब्बत से आए थे, तिब्बत के रहने वाले थे। और प्रोफेसर गार्डन चाइल्ड और नेहरिंग कहते हैं दक्षिणी रूस से आए हैं। गंगानाथ झा कहते हैं ब्रह्म ऋषि देश से आए हैं। गाइल्स महोदय कहते हैं ये हंगरी और डेन्यूब नदी घाटी से आए हैं। प्रोफेसर पेंका कहते हैं भाई ये जर्मनी के रहने वाले थे, वहीं से आए हैं। तो ये अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग मूल निवास स्थान बताया है आर्यों का। ये मैचिंग के लिए पूछा जा सकता है अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो, तो उसको याद रखिएगा आप। अब हम लोग देखते हैं भौगोलिक विस्तार के बारे में। भाई ये जब भारत में आए आर्य तो कहाँ कहाँ पर बसे। ऋग्वेद में आर्य निवास स्थल के लिए सप्त सैंधव प्रदेश का उल्लेख मिलता है, जिसका अर्थ है सात नदियों का क्षेत्र। यानी ये सात नदियाँ कौन कौन थे? सिंधु, सरस्वती, सतलज, व्यास, रावी, झेलम, चिनाब। इन नदियों के आसपास ही शुरुआत में ये आर्य आए तो बसे।
ऋग्वेद से प्राप्त जानकारी के अनुसार आर्यों का विस्तार अफगानिस्तान, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक था। तो इसलिए हम लोग इसको सप्त सिंधु प्रदेश कहते हैं, क्योंकि सात नदियों का प्रदेश था और यहीं शुरुआत में आकर बसे थे। बाद में इनका विस्तार इधर बिहार तक हो गया। सतलज से यमुना तक का जो क्षेत्र है इसको ब्रह्मवर्त कहते हैं। सतलज से यमुना तक का क्षेत्र ब्रह्मवर्त कहलाता है। मनुस्मृति में सरस्वती और दुष्दती नदियों के बीच का जो प्रदेश है उसको ब्रह्मवर्त कहते हैं। ऋग्वेद सभ्यता का केंद्र माना जाता है। ये जो ब्रह्मवर्त है इसको ऋग्वैदिक सभ्यता का केंद्र माना जाता है। गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र तथा उसके सीमावर्ती क्षेत्रों पर भी आर्यों ने कब्जा कर लिया था, जिसे ब्रह्म ऋषि देश कहा जाता है। तो गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र और उसके सीमावर्ती क्षेत्रों पर जब कब्जा किया तो उसको ब्रह्म ऋषि देश कहा गया। कई बार पूछा गया कि गंगा यमुना का जो दोआब क्षेत्र था वैदिक काल में उसको क्या कहा जाता था? ब्रह्म ऋषि देश। और सतलज से यमुना तक का क्षेत्र ब्रह्मवर्त कहलाता था। सरस्वती और दुष्ट नदियों के बीच का जो क्षेत्र था उसको भी ब्रह्मवर्त कहते थे। ये मनुस्मृति में वर्णन मिलता है। कालांतर में संपूर्ण उत्तर भारत में आर्यों ने विस्तार कर लिया, जिसे आर्यावर्त कहा गया। अब ये चीज़ देखिए, वैदिक संहिता में इकतीस नदियों का उल्लेख मिलता है, जिनमें से ऋग्वेद में पच्चीस नदियों का उल्लेख मिलता है। किंतु ध्यान देने योग्य यह है कि ऋग्वेद की जो नदी सूक्त है उसमें इक्कीस नदियों का उल्लेख मिलता है। आप देखिए, तीनों याद रखना है आपको। अगर वैदिक संहिता की बात करें यानी वैदिक ग्रंथों की बात करें तो उसमें इकतीस नदियों का उल्लेख मिलता है। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ ऋग्वेद की बात करें तो उसमें पच्चीस नदियों का उल्लेख मिलता है। लेकिन ऋग्वेद में एक सूक्त है, नदी सूक्त, उसकी बात करें तो उसमें इक्कीस नदियों का उल्लेख मिलता है। सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी सिंधु को बताया गया है, जबकि सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती को माना गया है। सरस्वती को देवीतमा, मातेतमा और नदीतमा भी कहा गया है। कई बार पूछा गया देवीतमा, मातेतमा, नदीतमा किसे कहा गया? सरस्वती नदी को। ऋग्वेद में गंगा नदी का एक बार वर्णन है, जबकि यमुना नदी का तीन बार वर्णन किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऋग्वैदिक कालीन ये नदियाँ हैं। इधर प्राचीन नाम दिए गए हैं, इधर आधुनिक नाम। जैसे आज जो रावी नदी है इसको पहले परुष्णी बोलते थे, सतलज को पहले सत, सतुद्री बोलते थे, चेनाब जो नदी है इसको पहले अस्कनी बोलते थे, झेलम को पहले वितस्ता बोलते थे, व्यास को विपाशा बोलते थे, गोमल को गोमती बोलते थे। अब ये नदी जो गोमल है, ध्यान दीजिए, ये अफगानिस्तान की तरफ बहती है। ये आज की जो गोमती है वो नहीं है, आज तो गोमती लखनऊ और जौनपुर में बहती है, ये दूसरी गोमती है, तो ध्यान दीजिए। एक और गोमती थी जिसको आज हम लोग गोमल बोलते हैं, तो ये उधर बहती है पाकिस्तान अफगानिस्तान साइड में। कुंभा और कुर्मू ये भी अफगानिस्तान की नदियाँ थीं, तो कुंभा को आज हम लोग काबुल बोलते हैं। सदानीरा को आज हम लोग गंडक बोलते हैं। कुर्मू को आज हम लोग कुर्रम नदी बोलते हैं। सिंधु को इंडस नदी बोलते हैं। तो इधर आधुनिक नाम और उधर प्राचीन नाम दिए हैं। अब आगे हम लोग बात करेंगे जो है ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक स्थिति के बारे में, समाज के बारे में, धर्म के बारे में, तो हम लोग आगे के वीडियो में देखेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चाहे जिस कॉलेज या ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं, पढ़ते हैं, तो उस ग्रुप में शेयर कीजिए, सभी लोग इससे जुड़ें। और कोई भी टॉपिक अगर आपको पढ़ना है स्पेशल तो उसको आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, उस पर वीडियो मैं बना दूंगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।